आज हम बात करने वाले दूस्तों पर्यावरन अध्यन के 100 अती महत्पून प्रश्णों के बारे में काफी इंपोर्टेंट प्रश्ण है तो आपको इसकित नहीं करना है आपको हर प्रश्ण का अंसर आपको कमेंट से के मध्यम से देना है 100 में से आपको 90 अंबर लेकर आना है ज़ादा यहाँ पर डीपली प्रश्ण मेंने नहीं लिए हैं सरल से प्रश्ण है यदि आपने परियावरन को एक बार पढ़ा होगा तो भी आप यहाँ पर अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं तो यहाँ पर 100 में से आपको 90 अंक लाना ह लिए उत्तरदाई है वोजोन है नाइटरस आकसाइड है क्लोरो फ्लोरो कार्बन है या फिर मेथेन है तो यहाँ पर आपका राइटा अंसर होगा जो घरेलू में वैसी तथा भीड़ किस हरिद्गरा गेस के उत्पादन के लिए उत्तरदाई है तो यहाँ पर फोर्त वाला विकल्पे आपका सही होगा यदि आपने सही विकल्प चुना है तो आप एक नंबर जोड़ सकते हैं अगला प्रशन है पोधो को वायू मंडल का सुद्धिकारक कहा जाता है क्यों कहा जाता है इसमें क्या होता है स्वसन की किरिया वास्पो सरजन की किरिया प्रकास अंसले प्रशने हैं और काफी इंपोटेंट हैं उद्ध्यान से सम्मदित प्रशने पूशे जाते हैं जो सरिस्का राश्टी उद्ध्यान है कहां पर सिथे पस्षी मंगाल में हैं गुजरात में हैं राजिस्तान में हैं या फिर असम में हैं तो यहां पर आपका राइट आंसर होग या फिर World Watch Fund तो यहाँ पर जो WWF से सही होगा या फिर उसका जो Full Form होगा वो यहाँ पर होगा आपका World Wild Life Fund तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल पे आपका सही होगा फूलो की घाटी जो फूलो की घाटी दोस्तों यह कहां पर श्तित है जम्मू कस्मीर में हैं हैं मचल च्छटा प्रस्ण वन जीव सुरक्षा दिनियम पारित किया गया था जो यहाँ पर तीसरा वाला विकल पे आपका सही होगा जो प्रस्ण आपका सही हो उसका एक नंबर जोड़ते चलेगा आप कमेंट से के माध्यम से आंसर दे सकते हैं या फिर अपनी कोपी में भी इसके आंसर लिखकर लाश्ट में हमें बता सकते हैं बानिपूर नेशनल पार्क के कारवेट नेशनल पार्क के काजरंगा नेशनल पार्क या फिर गेर नेशनल पार्क यहाँ पर चारो विकल्पों में इसलिए पड़ रहा हूँ अनसर भी आपको पता होगा कि जो rate data book है ये किसे सम्मंदित है विलुप्त के करीब जीव नदिव में प्रोदूशन घटता भूगर्व जलिस्तर या फिर वायू प्रोदूशन तो इसके बारे में तो आप सभी को पता होगा कि जो rate data book है ये विलुप्त के करीब जीव से संबंदित होती है तो यहाँ पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा सोला घास इस्तल ये कहां पाये जाते हैं हिमाचल में, पश्चिम घाट में, पूरवी घाट में या फिर विंधियांचल में सभी के सभी इंपोटेंट है, आपको सभी का अंसर देना है तो यहाँ पर आपका राइट अंसर होगा पश्चिमी घाट, सोला घास इस्तल पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट पर पाये जाते हैं तो यहाँ पर आपका राइट अंसर बीवाला होगा भारत में पेलिकन पक्ची कहां प्रजनन करते हैं जो पेलिकन पक्ची हैं ये कहां पर प्रजनन करते हैं भारत में ये आपको बताना है कोलकारे, बेलूर, नेपपट, कुंथन कुलम या फिर ये सबी तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा ये सबी कोला केरे बेलूम, नेला पट और कुंथन कुलम यहाँ पर ये तीनों जगा पर प्रजिनन करते हैं भारत में पेलिकन पक्षी तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ये सभी होगा वाइल्ड लाइफ इंसिटूट आफ इंडिया कहा आश्तित है यहाँ पर देखे जो वाइल्ड लाइफ इंसिटूट आफ इंडिया है ये कहाँ पर इस्तित है इसके बारी में आपको बताना है अहमदाबाद है नई दिल्ली है कोयम बटूर है या फिर दहरादून है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा दहरादून याद रखेगा जो वाइल्ड लाइफ इंसिटूट आफ इंडिया है ये दहरादून में इस्तित है बारवा प्रस्ण है किस वर्णक की उपस्तिती के कारण पोधे हरे होते हैं आपको बताना है जो पोदे हरे होते हैं वो किस वर्णक की उपस्तिति के कारण होते हैं यह आपको बताना है एंतोसाइनिन, केरोटिनाइड लाइकोपीन या फिर क्लोरोफिल तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा क्लोरोफिल याद रखेगा क्लोरोफिल वर्णक की उपरसिति के कारण पोदे हरे होते हैं तो यहाँ पर आपका रायट अंसर फोरत वाला होगा अगला प्रश्न है परियावरन सनरक्षन अधिनियम कब बनाए गया है जो परियावरान सनरक्षन अदिनियम है ये कब बनाए गया था 82 में 86 में नभे में या फिर 94 में तो यहाँ पर आपका रायट आंसर होगा 1986 में याद रखेगा जो परियावरान सनरक्षन अदिनियम है ये 1986 में बनाए गया था तो यहाँ पर बी वाला विकल्पे आपका सही हो लखिंपुर खिरा जिले में इस्तित है याद रखेगा जो दोद्व राष्टि उद्ध्यान है यह उत्तर प्रदीश के लखिंपूर खिरा जिले में इस्तित है तो यहाँ पर पहला वाला विकल्पर आपका सही होगा केंद्री नियंत्रन प्रदूसरन बोर्ड की स्थापना कब हुई यहाँ पर देखी जो केंद्री नियंत्रन प्रदूसरन बोर्ड है इसकी स्थापना के बारे में पूछा गया है कि इसकी स्थापना कब हुई 70 में, 72 में, 74 में या फिर 84 में तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा 1974 में याद रखेगा जो केंद्री नियंतरन प्रदूथन बोर्ड की स्तापना हुई थी वो 1976 में हुई थी अगला प्रशन है पेरियार राष्टी उद्ध्यान इसके बारे में भी आपको पता होगा पेरियार राष्टी उद्ध्यान ये कहां पर इस्तित है मेगालई में केरल में महराष्ट में या फिर ओडिसा में तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा केरल में याद रखेगा पेरियार राष्टी उद्ध्यान केरल राज्जी में इस्तित है जलवायू परिवरतन का कारण है यहाँ पर देखिए जलवायू परिवरतन का क्या कारण है यहाँ आपको बताना है ग्रीन हाउस गेस और जोन परत का सरन चरन प्रदूसन या फिर उप्रुक्तु सभी यहाँ पर देखे कोई सभी प्रशन इसा नहीं है जो कि आपने नहीं पढ़ा होगा तो आपको अच्छे से इत्मिनान से आंसर देना है यदि आप उस समय में चार विकल्पो को यदि में पढ़ता हूँ और आंसर बता देता हूँ उस समय में यदि आप आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो वीडियो को पूश करके भी आप इसका आंसर दे सकते हैं सभी प्रस्णों का एक एक करके तो यहाँ पर देखिए जलवायू परिवरतन का करण ग्रीन हाउस गेज भी होता है और जोन परत का छरण भी होता है और प्रोडूसन भी होता है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर उप पूर्प्रक तो सभी होगा अग्ला प्रश्न है Montreal Protocol संबन दित है जो Montreal Protocol है मैक्रोसोप्ट से है अवजोन परत सनरक्षण से है Montreal की आबादि सी है अफिर इन में से कुई नहीं तो यहाँ पर आपका राइट आइंजर होगा अवजोन परत Сनरक्षण से याद रखी काफ़ी important है Montreal Protocol मुकाल वजोन परातस ररखशंग से संबंदित है प्रथम विश्व परियावरन दिवस कब मनाया था काफी परियावरन दिवस कब मनायए जाता है यह क्योंच के तोर पर आपको कमेंट्रणि की मध्यम से आंसर देना है सरलसा है सभी इसके बारे में जानते हैं थोड़ी दिन पहले ही विस्व परियावरन दिवस मनाय गया था कौन से दिन मनाय गया था या आपको कमेंट से की माध्यम से बताना है यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि प्रत्थम विस्व परियावरन दिवस कब मनाय गया 1970 में, 73 में, 75 में या फिर 86 में तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा 1973 में याद रखेगा काफी important हैं प्रत्थम विस्व परियावरान दिवस 1973 में मनाया गया अगला प्रस्वन है विस्व वाने की दिवस मनाया जाता है वो 21 मार्च को मनाया जाता है अखबार में कौन सा विसला तत्व होता है जो अखबार में विसला तत्व होता है उसके बारे में पूछा गया है पारा है लेंड है मैगनीज है या फिर केड मियम है तो यहाँ पर काफी important प्रस्व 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 प्र होगा कि अर्वनांचल प्रदेश में हैं मेजवरम में हैं लक्षदीप में हैं या फिर मद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् रक्त कैंसर, बेंजन अध्योगी कर सायन से होता है अगला प्रस्ण नहें वातावरण में सरवाधीक प्रदूसक कों सी गेस है तो यहां पर देखि व्यूटेन है, बेंजन है, मीथेन है या फिर प्रोपेन है तो इसके बारे में आप सभी को पता होगा वो मिथेन गेस है वातावरण में जो सरवादिक प्रदुसक गेस होगी वो मिथेन होगी तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा घर में हानिकरक विकिरन का सबसे बड़ा इस्त्रोत कौन सा है फेन है, हीटर है, रंगिन टीवी है या फिर ट्यूब रोसनी है काफी इंपोटेंट हैं इससे सम्मलित प्रशनी पूछे जाते हैं तो आपका राइट आंसर होगा रंगिन टीवी याद रखिए घर में हानिकरक विकिरन का जो सबसे बड़ा इस्त्रोत है इसके बारे में आपका वताना है, चंदर प्रभा है, बांदी पूर है, मानस है या फिर पेरियार है तो याद रखेगा वो पेरियार अब भ्यारन है, जो कि जंगली हातियों के लिए प्रसिद्ध है तो इहाँ पर डी वाला विकिल्प आपका सही होगा चली, अगला प्रश्ण है, धुएं से आखों में जलन पेदा करने वाला होता है, जब आपने देखा होगा धुएं से आखों में जलन होती हैं, तो किसकी वज़े से होती हैं, यह आपको बताना है, सल्फर डाय अक्साइड से, पर आकसी ऐसी टिल नाइट्रेट से, अजोन से या फिर नाइट्रेट अकसाइड से काफी इंपोटेंट प्रश्ण हैं, तो याद रखेगा जो धुएं से आखों में जलन पेदा करने वाला क्या होता है, वो नाइट्रिक अकसाइड होता है, याद रखेगा यहाँ पर फूर्त वाला विकल्पे आपका सही होगा, निमलि या फिर मेथेन हैं, तो यहाँ पर आपका राइट अंसर होगा नाइट्रोजन याद रखेगा, जो हाइद गरागेस नहीं होगी वो नाइट्रोजन नहीं होगी, यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा, अगλα प्रुछन है इंडियन इंस्टीट ओफ फोरेस मेनेजमेंट कहा है यहाँ पर देखी जो इंडियन इंस्ट्यूट और फोरेश्ट मेनेजमेंट के बारे में पूछा गया है कहाँ पर है देहरादून में है बैंगलूर में है भोपाल में है या फिर नाकपूर में है तो याद रखेगा जो इंडियन इंस्ट्यूट और फोर 27 सितंबर है या फिर 28 मार्च है तो यहाँ पर आपका रायट आंसर होगा 27 सितंबर याद रखेगा जो विश्व परियावरण दिवस मनाय जाता है वो 27 सितंबर को मनाय जाता है अब यहाँ पर विश्व टाइगर दिवस के बारें पूछा गया है कि इसको कम मनाय जाता है 29 ज अगला प्रशन है बहरत में सबसे कम वन किस राज़ में है चाथिसगड में पंजाब में है हरियाना में है या फिर उत्तर प्रदेश में है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा हरियाना में भारत में जो सबसे कमवन है वो किस राज्जी में होंगे हरियाना में होंगे तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल पे आपका सही होगा भारत में राष्टी वन निती कब शुरू यहाँ पर देखिए भारत में राष्टी वन निती के बारें पूछा गया है कि इसकी सुरुवात कब हुई थी 1952 में, 53 में, 54 में या फिर 55 में तो यहाँ पर आपका right answer होगा 1952 में याद रखेगा भारत में राष्टी वननेती 1952 में शुरू हुई थी विश्व वन जीव कोस द्वारा प्रतीक के रूप में किस पसू को लिया गया काफी important हैं पांडा को लिया गया था हीरन को गाय को या फिर जंगली भेंस को तो यहाँ पर जो विश्व वन जीव कोस द्वारा प्रतीक के रूप में लिया गया था वो पांडा को लिया गया था पांडा पसू को लिया गया था तो यहाँ पर पहला वाला विकल पे आपका सही होगा सीतकाल में कहां साइबेरियन सारस दिखाई देते हैं पर देखे जो सीथकाल में पूछा गए ऑगा शाइबरियन सारस दिखाई देते हैं पेज राष्टी उद्ध्यान में दाचीगाम राष्टी उद्ध्यान में बोरी वल राष्टी उद्ध्यान में या फिर घणा पकची विहार में तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा गहना पक्षी विहार में याद रखेगा जो सीतकाल में साइबेरियन सालस दिखाई देते हैं वो गहना पक्षी विहार में दिखाई देते हैं तो यहाँ पर फूर्थ वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रस्ण है पारिशित की विज्ञान केंदर कहां पर इस्तित ह यहां पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा भारती वन सर्वेक्षन विभाग की स्तापना कब हुई 70 में 81 में 72 में या फिर 1988 में तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा 1981 में याद रखेगा जो भारती वन सर्वेक्षन विभाग की स्तापना हुई थी वो 1981 में हुई थी अगला प्रश्न है भूमिगत जल को दूसित करने वाले आजेविक प्रदूसक है बेक्टीरिया है सेवाल है आरसेनिक है या फिर विसानू है यहाँ पर भूमिगत जल को दूसित करने वाले आजेविक प्रदूसक के बारे में पूछा गया है तो आपका राइट आंसर हो विस्व मरस्तली करण रोक्थाम दिवस कब मना जाता है चार मई को आट मैं को एक जुलाई को या फिर सतरा जुन को तो यहाँ पर आपका रायट आंसर होगा गिफात्रा विश्व मस्तुली करण रोकताम दिवस मना जाता है वो 17 जून को मना जाता है अगला प्रशन है निमलिखित वायू प्रदोसकों में से कौन रक्त धारा को दूस प्रभावित कर मोत उत्पन कर सकता है यहाँ पर चार विकल्प दिये गए हैं धूल है केडमियम है लेंड है य चार विकल्पों में से कौन वायू प्रदोसकों में से रक्त धारा को दूस प्रभावित कर मोत उत्पन कर सकता है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कारबन मोनो आकसाइड यहाँ पर फोर्ट वाला विकल्प आपका सही होगा अगला प्रशन है निमलिकित में से कौन सा वायू प्रदोसक का एक जेव सूचक है फरन है माईलेख है मनी प्लांट है या फिर अमर बेल है तो यहाँ पर वायू प्रदोसक का एक जेव सूचक पूछा गया है तो आपका राइट आंसर लाइकेन होगा यहाँ पर बी वाला चित्र कहां पर देखा गया भूमद्य रेखा के पास अंटार्क टिका में इंडोनेशिया में या फिर मकर रेखा के पास आश्टेलिया में तो यहां पर आपका राइट आंसर होगा अंटार्क टिका में याद रखेगा ओजोन परत में विसाल चित्र अंटार्क टिका में दे पूचा गया है एक मार्च को दस मार्च को दस जनवरी को या फिर एक जुलाई को तो यहाँ पर आपका रायटांसर होगा एक जुलाई को याद रखीगा हमारे देश में वन महस्तव दिवस एक जुलाई को मनाये जाता है याद रखीगा फोर्थ वाला विकल पर आपका सही होगा सुन्दरवन में निम्न में से कौन सा व्रक्ष सरवाधिक पाये जाता है यहाँ पर देखे सुंदर्वन के बारे में पुछा गया है कि इसमें कौन सा व्रक्ष सरवाधिक पाये जाता है सागोन है, पीपल है, सुंदरी है या फिर नीम है, तो यहाँ पर आपकर आइट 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 यूरिया को लेपित करने हैं तू प्रियुक्त हो रहा तेल किस पोधे के बीच का है कपास का है नीम का है एरंडी का है या फिर होबा का है तो यहाँ पर आपका रायटांसर होगा नीम का याद रखेगा यूरिया को लेपित करने हैं तू प्रियुक्त हो रहा तेल नीम के पो दिया जाने वाला पोधा कौन सा है यहाँ पर आपके सामने चार विकल्पे है सरकंडा है गन्ना है खजूर है या फिर बास है तो राइट आंसर आपका होगा बास याद रखेगा संसोधन अदिनियम 2017 में रक्षो की सूची में से बास को निकाल दिया जाने वाला ये पोधा है तो यहाँ पर कौन सा पोधा होगा बास होगा तो यहाँ पर डी वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रस्न है पचासवा वन जीव रक्षा के छेतर में उलेखनी योगदान के लिए भारा सरकार द्वारा इस्थापित पुरुसकार कोन सा है गारगी पुरुसकार है इंद्रा गांधी पर्यावरन पुरुसकार है अमरता देवी विश्णोई पूरुसकार या पिर प्रीदर्सनी पूरुसकार है तो यहाँ पर वनजीव रक्षा के छेतर में उलेखनी योगदान के लिए भारा सरकार द्वारा इस्थापित पूरुसकार के बारे में पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा अमरता देवी विश्णोई पूरुसकार अगला प्रशन है केंदरी प्रोदूसरन नियंतरन बोर्ड जिसे सोटकट में सीपी सीबी भी कहा जाता है इसके अनुशार रिहाईसी इलाकों के लिए द्वनी की उपरी सीमा क्या है पेतालिश डेसिबल है पच्पन डेसिबल पच्छतर डेसिबल होगी तो यहाँ पर बी वाला विकल्पे आपका सही होगा निमलिकित में से कौन सा एक मुर्दा खोर नहीं है इसके बारे में पुछा गया है मसरूम है गिद्ध है दीमक है या पिर केच्वा है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा मसरूम याद रखेगा जो एक मुर्दा खोर नहीं है वो मसरूम नहीं है तो यहाँ पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा निमलिकित में से कौन एक से अधिक पोष्टिकता इस्तर का सदर्श्य है सांप है तिंडा है पलवक है या फिर मानव है तो यहाँ पर आपका राइट अंसर होगा मा कुन होगा मानव होगा क्लोरोफिल में पाए जाने वाली धातू कुन सी है मेगनिशियम है कोबाल्ट है लोहा है या फिर निकिल है काफी इंपोटेंट प्रस्न है तो याद रखेगा जो क्लोरोफिल में पाए जाने वाली धातू है वो मेगनिशियम है आपर पहला वाला विक प्रत्वी की सता से सबसे दूर वातावरण की परत को क्या कहते हैं यहाँ पर देखे सबसे दूर वातावरण की परत के बारें पूछा गया है प्रत्वी की सता से सबसे दूर वातावरण की परत है उसे क्या कहते हैं धरश्य प्रकासन के किस रंग में प्रकास संस्लेशन की किरिया सरवादिक होती है नीला हरा लाल या फिर नारंगी का फिर शरल है इसका अंसर तो आपको पता होगा वो रंग कौन सा होगा लाल होगा दरश्य प्रकास के लाल रंग में प्रकास संसलेशन के किरिया सरवादिक होती है तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रश्ण है राष्टी परियावरन अभियांत्री की अनुसंदान संस्थान कहां पर इस्तित है बहपाल में है देहरादून में है नागपूर में है या फिर बेंगलूर में है तो आपका रायट आंसर होगा नागपूर याद रखेगा राष्टी परियावरन अभिय तो ये राजिस्तान में इस्तित है भारत के निमलिकित टाइगा रजर्व में कौन सा मिजोरम में इस्तित है यहां पर देखे चार विकल्प में से आपको बताना है कि कौन सा टाइगा रजर्व मिजोरम में इस्तित है मेल घाट है बुकसा है दंफा है या फिर भट्टा है त दंफा, टाइगा रिजर्व है, यह मिजुरम में इस्ति थे, तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल पे आपका सही होगा, सुल्तान पक्छी अभ्यारन यह किस राज्जी में इस्ति थे, उत्तरप्रदेश में, हरियाना में, हमाचल प्रदेश में, यहाँ पर राजिस्तान में, यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा, हरियाना में, याद रखीगा, सुल्तान पक्छी अभ्यारन, हरियाना राज्जी में इस्ति थे, अगला प्रशन है, फोरेश्ट रिसर्च इंसिट्यूट है, यह कहाँ पर है, फोरेश्ट रिसर्च इंसिट्यूट नागपूर में ह तो आप सभी को पता होगा कि जो दूद्वा राष्टी उध्यान है ये उत्तर प्रदेश में इस्तित है भारत में चंदन की लकडी के सरवाधिक वन किस राज्य में पाए जाते हैं मद्यप्रदेश करनाटक मिजोरम या फिर उत्राखंड तो ये पाए जाते हैं करनाटक या भारत में चंदन की लकडी के सरवाधिक जो वन पाए जाते हैं वो करनाटक राज्य में पाए जाते हैं भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ काफी इंपोटेंट काफी सरल है आपको सभी को पता होगा 73 में 82 में या फिर शानवे में तो ये हुआ था 1973 में भ मार्च 7 अपरेल या फिर 22 अपरेल तो ये मनाय जाता है 22 अपरेल को विश्व प्रत्वी दिवस 22 अपरेल को मनाय जाता है विश्व ओजोन दिवस ये कम मनाय जाता है 5 जुन को 21 मार्च को 5 अपरेल को या फिर 16 सितंबर को याद रखेगा विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है हैदराबाद में श्तित हुसेन सागर जील किस जीव की वरद्धी से नश्ट हुई यहाँ पर देखे बताना है जो हैदराबाद में श्तित यहाँ पर इस प्रकार से भी प्रशने पूछा जाता है कि हुसेन सागर जील किस राज्य में इस्ति थे तो आपको पता होना चाहिए कि ये हैदराबाद में इस्ति थे और ये किस जीव की वरद्दी से नष्ट हुई है लेमना, हाइडरीला, मगरमच या फिर जलकुम्बी तो यहाँ पर आपका राय टांसर होगा जलकुम्बी याद रखेगा जलकुम्बी जीव की वरद्दी से नष्ट हुई है हुसेन सागार जिल जो की हैदराबाद में इस्ति थे तो यहाँ पर डी वाला विकल्पे आपका सही होगा पोध है किस प्रकार का जल अवसोसित करते हैं गुरत्वी जल, केसी का जल, आदरता जल या फिर क्रिश्टली जल तो याद फिर रखेगा जो पोध है जल अवसोसित करते हैं वो केसी का जल को अवसोसित करते हैं पोध है तो यहाँ पर बी वाला विकल्पे आपका सही होगा अग्ला प्रश्न है सरप्रिथम पारिसित की इस्तूप की परिकलपना प्रस्तूत की किस के द्वारा की गई चार्स एल्टन के द्वारा ओडम्द के द्वारा डार्विन के द्वारा या फिर टैंसले के द्वारा तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जो सरप्रिथम पारिशित की इस्टूप की परिकलपना प्रस्थुत की वो चार्श एल्टन द्वारा की गई तो यहाँ पर आपका राइट आंसर पहला वाला होगा अगला प्रश्णव है मरुस्तल में उगने वाले पोधे कहलाते हैं और जो मरुफ्तल में उगने वाले पोधे हैं उसे क्या कहते हैं या फिर वो क्या कहलाते हैं तो याद रखेगा वो जीरो फाइट कहलाते हैं क्या कहलाते हैं मरुफ्तल में उगने वाले पोधे जीरो फाइट कहलाते हैं तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही निमलगित में से global warming के लिए उत्तरदाई तो है काफी सरलसा और काफी important है तो इसके बारे में आपको बता होगा वो S-2 है जो की global warming के लिए उत्तरदाई है तो यहां पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला पॉशन है निम्न में कों सा एक सागरी राष्टी उद्ध्यान है भीतर कनिका है माना से मननार की खाड़ी है या फिर सुन्दरवन है यहाँ पर देखे एक सागरी राष्टी उद्ध्यान के बारे में पूछ़ा गया है तो आपका right answer होगा मननार की खाड़ी यहाँ पर सी वाला विकल्प आपका सही होगा यहाँ पर सी लिखा हुआ है दिहन दीजीगा जो तीसरा वाला विकल्प होगा वो आपका सही होगा चलिए ग्रेट हिमालई राष्टी पार्क जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोवर इस्तल गोंसित किया है यह किस प्रदेश में है इसके बारे में आपको बताना है हिमाचल प्रदेश में है उत्राखंड में है जम्मू कस्मीर में है या फिर मेगले में है तो यहाँ पर आपका प्रदी है तू सबसे उप्युकते है बालू है दोमत मिट्टी है चिकनी मिट्टी है या फिर बजरी है काफी इंपोटेंट है और इसके बारे में आपको पता होगा कि दोमत मिट्टी है पादा प्रदी है तू जो सबसे उप्युकते मिट्टी होगी वो दोमत मिट्टी हो अधिक वर्षा वाले उष्ण छेत्रों में भारी वर्षा होती है अतहाँ वहाँ वन होते हैं कुन से वन होते हैं सदाहरित वन होते हैं दड़पड़नी होते हैं घास वन होते हैं या फिर मरुस्तल होते हैं तो यहाँ पूर आपका राइट आंसर होगा सदाहरित वन होते हैं 1985 से हर वर्ष भारा सरकार इत्तिस्तान के पहले सोमवार को विश्व हैबिटेट दिवस मानती है तो यहाँ पर आपको महा बताना है कौन से महा के पहले सोमवार को विश्व हैबिटेट दिवस मनाती है तो वो है अक्टूवर के याद रखेगा 1985 से हर वर्ष भारा सरकार अक्टूवर के पहले सोमवार को विश्व हैपिटेट दिवस मनाती है तो यहाँ पर आपका रायट अंसर B वाला होगा बिजली कड़कना यहाँ पर बिजली लिखा हुआ है बिजली कड़कना तुफानोवा आंधियों का होना पाया जाता है समताप मंडल में, छोब मंडल में, मद्ध मंडल में या फिर आयान मंडल में तो याद रखेगा बिजली कड़कना तुफानोवा आंधियों का होना या छोब मंडल में पाया जाता है तो यहाँ पर आपका right answer होगा हाईगो मीटर याद रखेगा किसी इस्तान की आप एक चित आदरता ज्याद करने का जोब करन होगा वो हाईगो मीटर होगा यहाँ पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रस्ण है विश्व में सरवाधिक लवनता पाई जाती है ग्रेट साल्टलेक में मृत सागर में प्रसांत महा सागर में या फिर वान जहिल में तो यहाँ पर आपका right answer होगा वान जहिल में विश्व में जो सरवाधिक लवनता पाई जाती है वो वान जील में पाई जाती है अगला प्रशन है अमल वर्षा जिसे एसीड रिन की नाम से भी जाना जाता है ये होती है कारखानों से, पेटरोल से, कोईला जलाने से या फिर लकडी से, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कारखानों से, जो अमल वर्षा होती है वो कारखानों से होती है अगला प्रशन है, निमलिकित में से पारिस्तित की तंत्र का कौन सा एक जीवी संगठक नहीं है संगठक कौन सा नहीं है, इसके बारे में आपको बताना है भाइयू है वनस्पति है, जीवानों है या फिर जानवर है तो यहां पर आपका रायट आणसर होगा वाइयू. याद रखेगा, पारिस्वित की तंत्र का एक जीवी संगठक पौन सा नहीं है तो वो वाइयू नहीं है या पर पहला वाला विकल पे आपका सही होगा अंतराष्टी अमल वर्षा सूचना केंदर स्तापित किया गया बरलीन में, ओसलो में, ओसाका में या फिर मेंचेस्टर में तो ये किया गया था ओसलो में याद रखेगा अंतराष्टी अमल वर्षा सूचना केंदर ओसलो में स्थापित किया गया था यहाँ पर B वाला विकलपे आपका सही होगा पारिसित की स्थाई मित व्याइता है यहाँ किस आंदुलन का नारा है एपिको आंदुलन नर्बदा बचाव आंदुलन चिपको आंदुलन या फिर इन में सी कोई नहीं तो यहाँ पर यह जो आंदुलन है दोस्तों ये चिपको आंदुलन का नारा है तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा लवनी म्रदा में उगने वाले पादपो को कहते हैं क्या कहते हैं लवनी म्रदा में उगने वाले पादपो को हेलोफाइट आकसिलोफाइट केमजोफाइट या फिर वाईू एक योगिक है, तत्व है, मिसरन है या फिर Вिद्यूत अब घटाई है तो यहां पर जो वाईू होगा दोस्तो यह एक मिसरन है तो यहां पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा निमलिकित में से कोंसा तत्व समस्त प्रत्वी में सरवाधिक मातरा में पाए जा लोहा तत्तु समस्त प्रत्वी में, सरवाधिक मातरा में पाय आता है फ्लाई एस एक प्रदूसक दहन उतपादक हे जो प्राप्त होता है जलाने से कोल या फिर पत्थर के कोईले को को डीजल या पिर मिट्टी के के तेल को या फिर सीन जी को काफ़ important प्रस्ट नहीं तो याद रखेगा fly as एक प्रदूसक दहन उत्पादक है जो प्राप्त होते हैं किसके जलाने से कोल या फिर पत्थर के कोईले को जलाने से तो यहाँ पर आपका जो right answer होगा वो पहला वाला होगा अगला प्रस्ट नहीं किस देश में सरवपृथम अमली वर्षा होई थी यहाँ पर देखे सरवपृथम अमली वर्षा किस देश में होई थी नार्वे में स्वीडन में इंगलेंड में या फिर फ्रांस में तो याद रखेगा यह स्वीडन में होई थी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कोलकाता, याद रखेगा Smoke City of India की जो उपुमा प्रदान की गई है, वो कोलकाता को की गई है, वायू मंडल में सबसे अधिक ओजोन कहाँ पर केंदरी थी, समताप मंडल में हैं, छोब मंडल में हैं, मद्धी मंडल में हैं, या फिर आया स्टोन केंसर जैसे खत्रे का प्रमुक कारण किसे माना जाता है, अमलो वर्षा को, ग्रीन हाउस प्रभाव को, ब्राउन हैज प्रभाव को, या फिर वैस्विक तापमान को, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा, अमलो वर्षा को याद रखेगा, स्टोन केंसर जैस से खत्रिय का जो प्रमुकारण माना जाता है वो अमलवर्षा को माना जाता है निमलकित मेंसे किस एक गेस में कारबन-mono-a-kside की सरवाधिक प्रतिसत्ता होती है कोईला गेस में प्राकर्तिक गेस में वायू अंगार गेस में या फिर भाप अंगार गेस में तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा भाप अंगार गेस में याद रखेगा कारबन मोनो अक्साइट की जो सरवादिक प्रतिसत्ता होती है वो भाप अंगार गेस में होती है यहाँ पर फूर्थ वाला व सपाई जाती है सर्विस इस्टेजन पर मोटर कारों के प्रदूस्रण जांच में निम्लिखित मेंसे किसकी पेश्चान तथा उसकी मातरा को मापा जाता है सीषा तथा कार्बन करण नाया जाता है तो यहां पर आपका right answer होगा सीसा तथा कार्बन कंकी मातरा को मापा जाता है तो यहां पर पहला वाला जो विकल्पे होगा वो आपका सही होगा अगला प्रश्न है निम्न में से कोन सी गेस ग्रीन हाउस effect के लिए उत्तरदाई है आक्सिजन है क्लोरीन है नाइट्रोजन है या फिर कार्बन डाई आकसाइड है तो इसके बारे में तो आपको पता होगा यह कार्बन डाई आकसाइड है जो कार्बन डाई आकसाइड यह से यह ग्रीन हाउस effect के लिए उत्तरदाई है तो यहां पर फ पेदा होती हैю तो यहां पार जो चोब immature है यह वायू मंदल का सब Herausforder ही यह प्रत्वी के प्रिश्टी से गर्म हो जाता है तो यहां पर तीसरा वाला विखल पर आपका सही होगा सभाध ले अगला प्रश्ण है को निमनीई तमे से को नीन धुम्र अजित में से कौन धूमर नगर के नाम से जाना जाता हैं। यहां पर विकल्पे सही होगा। याद रखेगा वाईव मंडल में देनिक मोसम परिवर्तन छोब मंडल परत के कारण होता है तो यहाँ पर वी वाला विकल्पे आपका सही होगा तो सब से पहले आपको यहाँ पर 100 प्रषनों में कितने नमबर आएपको कमेंट से कि माध्यम से बताना है वीडियो अच्छा ल लेना है तो जल्दी ही दोस्ते के नहीं वीडियो के साथ मिलेंगे जब तक के लिए धन्यवाद